Hello everyone, very good morning all of you. How are you all? कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का UPPCS Utkarsh में। मेरा नाम है वैभव शिवहरे। फटाफट से इस क्लास के लिंक को लाइक करके बाकी लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। फटाफट से इस क्लास के लिंक को लाइक करके बाकी लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। Shekhar Tripathi, Anupama Dhiman, Gunjan Prajapati, Angad Mishra, Rekha Pal, you all are welcome to the session. आप सभी लोगों को धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएं। जैसा कि आप सब लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि 14 तारीख को, फोर्टीन्थ को, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, कि फोर्टीन्थ को, अ, करंट अफेयर का महा मैराथन आ रहा है और करंट अफेयर के उस महा मैराथन सेशन में फोर्टीन को जो महा मैराथन सेशन है उसमें जनवरी से लेकर जुलाई तक का करंट अफेयर कवर करूँगा और, अ, उसमें, अ, लगभग लगभग 6 या 7 घंटे की क्लास होगी वो, ठीक है।
और लगातार छः सात घंटे की क्लास चलेगी वो चौदह तारीख को, ठीक है। तो उस क्लास के लिंक को लाइक करके बाकी लोगों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि उस क्लास में आप लोग बने रहेंगे और वास्तव में क्लास आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगी वो, यकीन मानिए इस बात का, ठीक है। चलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आज डेट है दस नवंबर और दस नवंबर की क्लास में आप सब लोगों का स्वागत है। आज दस नवंबर को प्लेस इन द न्यूज़ में हम चर्चा करने वाले हैं। दस नवंबर को प्लेस इन द न्यूज़ में हमारा जो मुख्य बात जो रहेगी प्लेस इन द न्यूज़ में वो है सोलोमन द्वीप। सो सोलोमन आइलैंड बेसिकली कहाँ पर है और वाई इन न्यूज़, क्यों ये सोलोमन आइलैंड न्यूज़ में है, चर्चा में क्यों है, और दूसरा कहाँ पर है, दोनों बातों पर हम चर्चा करेंगे, डिस्कशन करेंगे, ठीक। हाँ हाँ बिल्कुल, सर्वेश विश्वकर्मा, एक तो बहुत दिन में आपने दर्शन दिए हैं क्लास में आज, लेकिन हाँ वो मैराथन है आज, ठीक है, क्लियर। हनी रामानुज, उषा देवी, कीर्ति सिंह, मैराथन सेशन है वो, लगभग छः लगभग सात घंटे, छः से सात घंटे का तो मैराथन सेशन रहेगा ही, क्योंकि ऑलमोस्ट हम जैसे जनवरी से लेके, मैं आपको बताऊं कि एक मिनट ज़रा वेट कीजिएगा।
डन। तो मैं जिस मैराथन सेशन की बात कर रहा था, ये these are the details about that marathon session, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है, थोड़ा सब्र करो, सब्र करो भाई। गुरुजी मैराथन क्लास में बसंती भी आएगी? हाँ हाँ बिल्कुल आएगी, बसंती आएगी, बसंती आएगी, बिल्कुल आएगी, ठीक है, सब आएंगे, बसंती भी आएगी, ठाकुर भी आएगा, कालिया भी आएगा, सब आएंगे, ठीक है। आप अपना देख लेना कि आप रहेंगे कि नहीं रहेंगे, ठीक है। अब देखो जरा सुनो बहुत ध्यान से, तो ये मैराथन सेशन की डिटेल है, है ना। तो यूपीएससी UPPCS current affairs महा मैराथन सेशन, इस महा मैराथन सेशन की जो ये जो महा मैराथन सेशन है, जनवरी से लेके जुलाई तक का इसमें करंट अफेयर कवर होगा। जनवरी से लेके जुलाई तक का करंट अफेयर कवर होगा, देख लो आप एक बार ध्यान से। और जनवरी से लेके जुलाई तक के करंट अफेयर्स को हम लगभग लगभग आप मान के चलिए कि इस मैराथन सेशन का जो ड्यूरेशन रहेगा, इस मैराथन सेशन का जो ड्यूरेशन रहेगा करंट अफेयर्स का, करंट अफेयर का संपूर्ण निचोड़ मिलने वाला है यहाँ पर आपको। और इसका लगभग छः से सात घंटे की क्लास रहेगी ये, सिक्स टू सेवन आवर्स का ये मैराथन सेशन रहेगा, छः से सात घंटे का मैराथन सेशन रहेगा ये, ठीक है। सर ro aro में करंट अफेयर कब से कब तक आता है? मिनिमम मिनिमम एक साल का करंट अफेयर तो मान के चलिए आप हंड्रेड परसेंट, मिनिमम एक साल का करंट अफेयर तो मान के चलो हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। तो उस दृष्टिकोण से इसको तैयार रखना है आपको। इसीलिए मैंने शुरुआत करी है जनवरी से, जनवरी 2023 से लेके जुलाई 2023 का है ये, है ना। एक बार ये जनवरी से लेके जनवरी से जुलाई 2023 का हम कर लेंगे और उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, उसके बाद फिर एक और लेंगे जहां हम अगस्त से लेके दिसंबर या अगस्त से लेके जनवरी, अगस्त से दिसंबर तक का करंट अफेयर हम कवर करेंगे, ठीक है। तो आप मान के चलो कि हर महीने के करंट अफेयर में आप मान के चलो हमारे पास सात महीने हैं, तो सात महीने के करंट अफेयर्स में हमारे पास लगभग लगभग क्वेश्चन की जो संख्या होगी वो that would be around three fifty to four hundred. जो क्वेश्चंस की संख्या होगी that would be around three fifty to four hundred, यानी साढ़े तीन सौ से चार सौ के आसपास उसमें क्वेश्चंस होंगे। और वो साढ़े तीन सौ से चार सौ क्वेश्चन को हमें डिस्कस करना, हर महीने के करंट अफेयर को डिस्कस करने में ऑलमोस्ट हमें लगभग एक घंटे का समय लगना चाहिए, है ना। एक घंटे का समय लगेगा। जनवरी एक घंटा, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ऐसे करके ऑलमोस्ट 50 मिनट्स टू 1 आवर एक, एक महीने के करंट अफेयर को डिस्कस करने में लगेगा। तो इसीलिए, इसीलिए आप देखो कि उस, मैंने बोला कि इस करंट अफेयर की class almost 6 to 7 hours के बीच के होगी। तो मान के चलो एक जगह आपको 300, 350 क्वेश्चंस या 400 क्वेश्चंस का पूरा का पूरा आपको जिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। और आप लोगों को ये करंट अफेयर क्लास लेके आऊँगा मैं, ठीक है। तो फटाफट से आप लोग इस क्लास को जो है अटेंड करिएगा और आपका पूरा का पूरा जो समस्या है कि सर पे पुराना वाला करंट अफेयर कैसे कवर करें, समझ में नहीं आ रहा है, इतना सारा करंट अफेयर कवर हो गया है, तो वो उन सारी समस्याओं के समाधान आपको इस क्लास में, इस सेशन के माध्यम से मिल जाएगा। कब है ये सेशन, तो ये भी समझ लीजिए। ये सेशन कब है, तो ये सेशन है फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर को दोस्तों, 14 नवंबर को। बस जैसे ही आप दिवाली का त्यौहार मना के आएंगे, आपके साथ ये करंट अफेयर सेशन आपको कब होगा, तो शाम को 5 बजे मैं आप लोगों के साथ मुलाकात करूंगा। 14 नवंबर को शाम को 5 बजे आप लोगों के साथ मुलाकात होगी इस करंट अफेयर के सेशन में, ठीक है जी। चलो बढ़े अब आगे, चलिए। तो आज का प्लेस इन द न्यूज़ है सोलोमन आइलैंड, ठीक है। आज का प्लेस इन द न्यूज़ है सोलोमन, मैं एकदम बढ़िया हूँ, सम्राट सौरभ शाक्य। आज का प्लेस इन द न्यूज़ है सोलोमन आइलैंड, और सोलोमन आइलैंड के बाद आज की जो पहली खबर है वो है पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन। पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन, 4 स्टार लगाओ, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन, आप सब पारा के बारे में जानते हैं कि पारा क्या है। पीडीएफ मिलेगा, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा मैराथन का, टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिलेगा, लेकिन उसके पहले जो लोग क्लास अटेंड करेंगे उनको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है। समझ रहे हो बात की नहीं? हाँ जी हाँ, बाल दिवस के उपलक्ष्य में बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो बहुत ध्यान समझिएगा कि पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन COP 5 है ना, कोप नंबर 5 है ये, ठीक। तो ये जो पारा पर जो मिनीमाटा कन्वेंशन है, पारा के बारे में आप सब जानते हैं कि पारा एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को डिसीज होती है, और जैसे आपने देखा होगा मिनीमाटा नाम का एक जो डिसीज़ होती है वो भी इसी से इसी वजह से होती है। और यूजुअली जो पारा है ये पानी में मिला हुआ होता है, जिसके जल के सेवन करने से बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे लोगों से प्रभावित होते हैं। डन। तो अब आप समझो यहाँ पर जरा ध्यान से, पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन के पक्षकारों के सम्मेलन की पांचवी बैठक जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई। सबसे पहला पॉइंट देखिए, जैसे ही आप लोग करंट अफेयर पढ़ना शुरू करते हैं मेरे साथ, तुरंत कॉपी निकाल लिया करिए, ऐसे करके मत बैठे रहा करिए कि भाई सिर्फ सुन रहे हैं और बस सर को सुन ही रहे हैं। नहीं, सुनना नहीं है, सुनने के साथ साथ भाई साहब अखिलेश मौर्य, अनुपमा धीमान, गुंजन प्रजापति, है ना, और यूपीएससी एस्पिरेंट, आप सब लोगों को नोट्स भी बनाने हैं आपने, तो सिर्फ बैठे मत रहिए। आइडियली आप लोग नोट्स जरूर बनाइए। तो कॉपी निकालिए और पहला पॉइंट नोट डाउन करिए, पहला पॉइंट नोट डाउन करिए और लिखिए पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन कहाँ पे हुई, तो पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन हुई है स्विट्जरलैंड में, ठीक। पारा पर, पारा पर जो मिनीमाटा कन्वेंशन हुई है कौन से नंबर की है, तो this is COP number 5। Conference of COP means conference of parties, conference of parties यानी देशों का समूह, ठीक है। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर 5 का जो कन्वेंशन हुआ है वो याद रखिएगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ है, ठीक।
कावा पर ये जो पारा है, पारा पर जो मिनीमाटा कन्वेंशन के पहले सीओपी नंबर फोर में, सीओपी नंबर फोर में सीओपी फाइव के लिए अध्यक्ष की नियुक्ति कर दी गई थी और वो अध्यक्ष बनाया गया था क्लाउडिया, क्लाउडिया डुमित्रु को। तो क्लाउडिया, क्लाउड, क्लाउडिया डुमित्रु को सीओपी फाइव का अध्यक्ष चुना गया है, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर फाइव जो पारा पर, जो मिनीमाटा कन्वेंशन के नाम से हम जिसको जानते हैं, तो पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन के अध्यक्ष किसको बनाया गया? याद रखिएगा, पारा पर मिनीमाटा कन्वेंशन का अध्यक्ष बनाया गया क्लाउडिया डुमित्रु को इसका अध्यक्ष बनाया गया है। याद रखना, इस बात को भूलना नहीं है, महत्वपूर्ण है ये बात, ठीक है। पारा एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला तत्व है जो हवा, पानी और मिट्टी तीनों में पाया जाता है। पारा के संपर्क में आने से आपको पता है गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं पैदा हो जाती हैं और यहां तक कि गर्भाशय में और जीवन के शुरुआती दिनों में बच्चों के विकास के लिए भी खतरा बन जाता है। अगर कोई गर्भवती महिला, बहुत ध्यान से समझिएगा, भारत के बीस ऐसे शहर हैं, भारत के बीस ऐसे शहर हैं जहां, जहां महिलाएं, जहां महिलाएं जो पॉल्यूटेड वाटर है उस पॉल्यूटेड वाटर का सेवन करने के लिए मजबूर हैं, ठीक। चूंकि ये जब पारा बेसिकली जब पानी में मिल जाता है तो पानी में मिल जाने की वजह से बहुत सारी फिर जो डिसीज़ हैं वो होने, होना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। जैसे जापान के कुछ लोगों को मिनीमाटा डिसीज़ हो गई थी, है ना, क्योंकि वहाँ के लोगों ने मछली का सेवन किया और उसमें बेसिकली पारा मिला हुआ था, जिसकी वजह से लोगों को मिनीमाटा, मिनीमाटा नाम की डिसीज़ हो गई। आपने सुना होगा मिनीमाटा के बारे में। तो अब समझो जरा ध्यान से, पारा के संपर्क में आने से गंभीर बीमारियां होती हैं। पारा जो है हमारे पूरे नर्वस सिस्टम को, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को और हमारा जो इम्यूनिटी जो सिस्टम, हमारा जो प्रतिरक्षा प्रणाली है, इसमें लंग्स को, त्वचा को और आंखों को भी जबरदस्त उस पर नकारात्मक प्रभाव डालता ही डालता है पारा। अब आप देख लीजिए सब लोग, जब लोग मछली का सेवन करते हैं तो मुख्य रूप से मिनीमाटा रोग की चपेट में आ जाते हैं। जापान में हुआ था ये मिनीमाटा रोग, सबसे पहले कहाँ पर हुआ था? जापान में। मिनी, मिनीमाटा नाम की एक जगह है और वहाँ पर बेसिकली लोगों ने मछली का सेवन किया जिसमें पारा मिला हुआ था, सॉल्युबल पारा था जिसमें, और हाँ पारा था, उस पारे की वजह से लोगों को बहुत सारी बीमारियां होना, मिनीमाटा डिसीज ही, उस डिसीज का नाम ही है मिनीमाटा डिसीज, और वो मिनीमाटा डिसीज हो गई और बहुत नेगेटिव, बहुत घातक प्रभाव रहता है पारा से होने वाली जो बीमारी है मिनीमाटा। तो मिथाइलो मेरकरी विषाक्त के कारण होने वाला एक विकार है जिसका वर्णन सबसे पहले जापान के मिनीमाटा की जो खाड़ी है वहां के निवासियों में किया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा मिथाइल मेरकरी है ना, मिथाइल पारा मीन्स मरकरी, तो मिथाइल मेरकरी विषाक्त के कारण होने वाला एक प्रकार का विकार है ये, ठीक, याद रखना, भूलना नहीं इस बात को। डन, बढ़े आगे, बढ़े आगे, ठीक। तो इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए। पारा पृथ्वी और प्राकृतिक, पारा प्राकृतिक रूप से पृथ्वी पर पाया जाता है। मिनीमाटा रोग मिथाइल मरकरी विषाक्तता के कारण होता है।
थर्मामीटर का जो इस्तेमाल करते हैं उसमें होती है मरकरी होती है। जापान में खाड़ी है, उस खाड़ी में जो वहां पर मछलियां हैं, उन मछलियों के सेवन करने से लोगों को, उन मछलियों के सेवन करने से लोगों को मिनीमाटा हो गया, पारा चला गया उनकी बॉडी में, तो इसीलिए उस डिसीज का नाम ही पड़ गया मिनीमाटा डिसीज। ठीक है ना। जानवी दुबे, सम्राट, रामानुज सिंह, अंशिका, नेहा सैनी। नेहा सैनी अब आजकल तुम क्लास में रेगुलर नहीं हो, पहले नेहा सैनी रेगुलर रहती थी, अब नेहा सैनी रेगुलर नहीं रहती है। ठीक है ना। बाकी जनता भी जवाब दो भाई, ममता गोस्वामी, ब्रजेश यादव, सर्वेश विश्वकर्मा, बाकी लोग भी कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए। पारा प्राकृतिक रूप से पृथ्वी पर पाया जाता है। मिनीमाटा रोग मिथाइल मरकरी विषाक्तता के कारण होता है। ठीक है, मिथाइल मरकरी विषाक्तता के कारण होता है। तो पहला और दूसरा दोस्तों यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट आपको सही नजर आएंगे, तो ये गलत है, ये भी गलत है, यानी सी जो ऑप्शन है वो सही ऑप्शन है, है ना, सी ऑप्शन सही ऑप्शन है। अच्छा, चौदह तारीख को जो अपनी महामैराथन क्लास होनी है, अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, ध्यान रखिए अपनी तबीयत का। चौदह तारीख को जो महामैराथन क्लास होनी है, उस महामैराथन क्लास में ऑब्जेक्टिव्स ही कवर करूंगा मैं, न्यूज़ लेकर नहीं आऊंगा, क्योंकि पॉसिबल नहीं है कि छः महीने की न्यूज़ को मैं छः सात घंटे में कवर करा सकूं। न्यूज़ लेके आऊँगा तो पता चला वो पंद्रह बीस घंटे की क्लास हो जाएगी और तब भी शायद ना हो पाए। तो बेसिकली क्या है कि जो मैराथन क्लास होगी, सुनना बहुत ध्यान से, वो मैराथन क्लास होगी। भाई कितनी बार दुनिया भर के लोगों को गुड मॉर्निंग करोगे? अपनी गुड मॉर्निंग एक अपने साथ कर लो और मेरे साथ कर लो, जरूरी है पूरे मोहल्ले के वालों के साथ गुड मॉर्निंग करनी है? ठीक है, ओके ओके, चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सतर्कता जागरूकता सप्ताह, विजिलेंस अवेयरनेस वीक मनाया था अभी हमने पिछले। देखो सतर्कता जागरूकता सप्ताह, सतर्कता का मतलब क्या है, किससे हम सतर्कता की बात कर रहे हैं, है ना, किससे हम विजिल होने की बात कर रहे हैं। सतर्कता जागरूकता सप्ताह, देखो जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि भारत में आपको पता है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग है। यस और नो, आप सब केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में जानते होंगे। तीस अक्टूबर से पांच नवंबर दो हज़ार तेईस तक हमने सतर्कता जागरूकता सप्ताह दो हज़ार तेईस मनाया। तो सतर्कता किसके प्रति सतर्कता की बात हो रही है, पहले तो ये समझ लो, किसके प्रति सतर्कता की बात हो रही है, किसके प्रति हमें विजिल रहने की बात हो रही है। तो भारत में, भारत में, भारत में भ्रष्टाचार, भारत में भ्रष्टाचार को कम करने या भ्रष्टाचार के, भ्रष्टाचार के उन्मूलन के लिए, है ना, टू कर्ब द करप्शन. क्योंकि भारत में बेसिकली हमें क्या करना है, भारत में हमें भ्रष्टाचार के मामलों में कमी लानी है, ठीक। क्योंकि अगर भ्रष्टाचार बढ़ता रहा, समझना बहुत ध्यान से, अगर भ्रष्टाचार बढ़ता रहा तो देश में फिर समानता कभी नहीं स्थापित हो पाएगी, लोग न्याय कभी स्थापित नहीं हो पाएगा, ठीक। तो करप्शन को हमें कर्ब करना है और करप्शन को कर्ब करने के लिए जरूरी है कि हम लोगों को सतर्क रहें और सतर्क करें, ठीक है, याद रखिएगा। तो बेसिकली अब भारत में आपको पता है कि सीवीसी नाम का एक संगठन काम कर रहा है और दोस्तों इसका नाम है केंद्रीय केंद्रीय सतर्कता केंद्रीय सतर्कता आयोग, ठीक, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। और दोस्तों ये जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है, इसकी इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना याद रखिएगा nineteen sixty three, nineteen sixty four, nineteen sixty four में केंद्रीय सतर्कता सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की स्थापना हुई थी, ठीक। 1964 में केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना हुई थी। सर ऑल क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दीजिएगा प्लीज मैराथन में। हाँ भाई देखो क्या है, गुड मॉर्निंग राजू, सारे क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करने का मतलब क्या है, सारे क्वेश्चन को एक्सप्लेन, चूंकि आप समझो ना उस, उस मैराथन सेशन में आपका चूंकि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होंगे तो स्टेटमेंट क्वेश्चन बेस्ड क्वेश्चन अपने आप में ही वो एक एक्सप्लेनेशन रहते हैं। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो होते हैं, अच्छा आप लोग खुद मुझे इस बात का जवाब दीजिए, जो स्टेटमेंट बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं वो अपने आप में एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन ही होते हैं वो। क्यों? जैसे मान लीजिए किसी क्वेश्चन में तीन स्टेटमेंट दिए तो तीन में से मान लीजिए जो स्टेटमेंट गलत है तो गलत स्टेटमेंट वो क्यों है उसका मैं जवाब सही दे दूंगा, बाकी दो स्टेटमेंट सही है तो वो अपने आप में उस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन ही तो प्रेजेंट कर रहे हैं, हाँ या ना, उस क्वेश्चन का क्या प्रेजेंट कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन ही तो प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो केंद्रीय सतर्कता आयोग 1964, बहुत ध्यान समझिएगा, केंद्रीय सतर्कता आयोग ने 1964 में इसका केंद्रीय सतर्कता आयोग 1964 में स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरा बताइए कि केंद्रीय सतर्कता आयोग जो 1964 में स्टैब्लिश हुआ था कौन सी समिति की सिफारिश पर, कौन सी समिति की, चलो आप तक जब तक बताओ उससे पहले मैं ही बता देता हूं। भ्रष्टाचार निवारण समिति का गठन हुआ था, भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार निवारण समिति, है ना, भ्रष्टाचार निवारण समिति गठन हुआ था और उसको बोलते हैं संथानम समिति। के संथानम की अध्यक्षता में 1963 में के संथानम के संथानम की अध्यक्षता में इस समिति का गठन हुआ था। यानी भ्रष्टाचार निवारण समिति के अध्यक्ष कौन थे? के संथानम भ्रष्टाचार निवारण समिति के गठ, का गठन किया गया था, जिनका काम था कि भारत में भ्रष्टाचार के मामलों को रोकना। तो भ्रष्टाचार के रोकेंगे तो सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी बहुत जरूरी है। 1966 नहीं है, 1963 है वो, है ना। और फिर क्या हुआ दोस्तों, उसके बाद 2003 में, बहुत ध्यान समझिएगा, 2003 में इस केंद्रीय सतर्कता आयोग को विधिक दर्जा प्रदान किया गया। 2003 में इस केंद्रीय सतर्कता आयोग को विधिक दर्जा प्रदान किया गया, इस बात को आपको याद रखना है, ठीक। और विधिक दर्जा प्रदान करने के लिए अधिनियम लाए हम, केंद्रीय केंद्रीय सतर्कता केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003, central vigilance commission act 2003, केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2023 के तहत इसको फिर विधिक दर्जा प्रदान कर दिया गया सन 2003 में। क्लियर बात क्या? अभी इस संस्था की अगर बात करें तो केंद्रीय सतर्कता आयोग का कोई, पहली बात तो ये बहुत ध्यान से समझिएगा, एक एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, इसका कोई नोडल, इसका कोई दोस्तों नोडल मंत्रालय नहीं होता है, कोई नोडल मंत्रालय नहीं है, एक तो ये फैक्ट याद रखना है। दूसरा, सीवीसी कोई जांच एजेंसी नहीं है, सीवीसी कोई अन्वेषण संस्थान या सीवीसी कोई जांच एजेंसी, सीवीसी कोई जांच एजेंसी नहीं है दोस्तों, इस बात को भी याद रखना है। सीवीसी में एक दोस्तों होते हैं चीफ विजिलेंट कमिश्नर, एक होते हैं चीफ विजिलेंट कमिश्नर और दो होते हैं विजिलेंट कमिश्नर, ठीक है। एक होते हैं मुख्य सतर्कता आयुक्त और मुख्य सतर्कता आयुक्त के अलावा होते हैं दो अन्य सतर्कता आयुक्त, याद रखिएगा। एक होते हैं मुख्य सतर्कता आयुक्त और होते हैं दो अन्य सतर्कता आयुक्त, याद रखिएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग के जो मुख्य सतर्कता आयुक्त है और अन्य जो दो सतर्कता आयुक्त हैं उनका कार्यकाल दोस्तों चार साल का होता है, फोर ईयर का टेन्योर होता है। और दोस्तों इनकी जो नियुक्ति है, अध्यक्ष और सदस्यों की जो नियुक्ति होती है वो प्रस, वो प्रेसिडेंट करते हैं, यानी प्राइम मिनिस्टर जो है प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट उनका अपॉइंटमेंट करते हैं, इस बात को याद रखिएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करते हैं, राष्ट्रपति एक चयन समिति की सिफारिश पर करते हैं दोस्तों, ये भी याद रखिएगा। राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति चयन समिति की सिफारिश के आधार पर करते हैं और उस चयन समिति के अध्यक्ष होते हैं स्वयं प्रधानमंत्री, उस चयन समिति में दोस्तों शामिल होते हैं। क्लियर है बात क्या? बोलिए। तो ये पूरी पूरी कहानी किसके बारे में बता दी मैंने आपको, केंद्रीय सतर्कता आयोग की। अभी हाल ही में हमने पांच नवंबर को केंद्रीय सतर्कता सप्ताह मनाया था, ठीक है, याद रखिएगा। वर्तमान में मुख्य सतर्कता आयुक्त कौन है? हाँ जी, चार साल पैंसठ साल का इसका कार्यकाल होता है, फोर ईयर और मैक्सिमम एज सिक्सटी फाइव ईयर्स का कार्यकाल होता है, ठीक। केंद्रीय सतर्कता आयोग एक महत्वपूर्ण संस्थान है, ठीक है। और केंद्रीय सतर्कता आयोग लोकपाल हो गया, स्पेशली सीबीआई, केंद्रीय सतर्कता आयोग स्पेशली सीबीआई को डायरेक्शन देता है किसी मामले की जांच करने के लिए, ठीक है भाई साहब, इस बात को याद रखिएगा। कार्यकाल चार वर्ष का होता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बता दिया। तो पूरी जानकारी यहां पर सीवीसी के बारे में आपको दे दी है कि इसको विधिक दर्जा का मिला दो हज़ार तीन में मिला। पहली बार इसका आयोग का गठन कब हुआ था दोस्तों? तो नाइनटीन सिक्सटी फोर में हुआ था। नाइनटीन सिक्सटी फोर में इसके गठन की सिफारिश करी किसने करी थी? तो भ्रष्टाचार निवारण जो समिति थी, के संथानम समिति, के संथानम समिति की सिफारिश के आधार पर इसका गठन कर दिया गया था, ठीक। और उसके बाद सन दो हज़ार तीन में केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम लेके आए और केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम के माध्यम से इसका हमने इसको विधिक दर्जा प्रदान कर दिया गया। क्लियर है बात यहां तक? बोलिए फटाफट से बता दीजिए एक बार, ठीक। तो यही सारी बातें यहां पर मेंशन्ड है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग तीस अक्टूबर से पांच नवंबर, पांच नवंबर दो हज़ार तेईस तक सतर्कता जागरूक आयोग सप्ताह मना रहा है। विषय क्या है? भ्रष्टाचार को ना कहें, राष्ट्र को समर्पित रहें। समझ लीजिए ध्यान से, आप लोगों के लिए है, भ्रष्टाचार को ना कहें, भ्रष्टाचार को ना कहें, और राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। तो आप सब लोग भी, आप लोग सब लोग देश के भविष्य के जो अधिकारी हैं, है ना, और आप सब लोगों को खुद इस बात का प्रण लेना है कि हमें किसी भी प्रकार का करप्शन नहीं करना है, इस बात को बहुत याद रखिएगा। सीवीसी के टेन्योर को टाइम बाउंड कर दिया है फोर ईयर। भाई साहब सीवीसी के टेन्योर को टाइम बाउंड नहीं किया, सीवीसी का टेन्योर पहले भी चार साल था, सीवीसी का टेन्योर अभी भी चार साल है। जो सूचना आयुक्त है, जो मुख्य सूचना आयुक्त है, उनके टेन्योर को कम किया है। पहले उनका पांच साल था, पांच साल के रिड्यूस करके तीन साल किया गया है। सीवीसी का टेन्योर पहले भी चार साल था, सीवीसी का टेन्योर अभी भी चार साल है। सीवीसी के टेन्योर में कोई छेड़खानी नहीं करी है, आप कंफ्यूज हो गए हैं। टेन्योर जो कम किया है वो केंद्रीय सूचना आयोग एवं अन्य सूचना आयुक्तों का टेन्योर में कमी करी है। तो थीम याद रखिएगा भाई, दो हज़ार चौबीस की जो थीम है, ठीक है, दो हज़ार चौबीस की जो थीम है उस थीम को याद रखिएगा तेईस की, कि भ्रष्टाचार को ना कहें और राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। You should dedicated towards the nation, आपको राष्ट्र की सेवा के लिए हमेशा जुटे रहना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल आप लोग फ्यूचर के भावी, फ्यूचर के ऑफिसर हैं और आप सब लोगों को इस बात का विशेष ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए ये सारी जानकारी मैंने चौंसठ में स्थापना हुई थी, मतलब जो मैं यहां पर अभी लिख कर समझा रहा था, सुन लो बहुत ध्यान से। इसलिए क्या करता हूं, स्लाइड में जाने से पहले एक बार मैं लिख कर समझा देता हूं। एक बार लिखा हुआ है, ठीक है, एक, एक, एक बार लिखा हुआ है और उसके बाद दूसरा क्या होगा, हाँ जी, और दूसरा क्या है, 1964 में भ्रष्टाचार निवारण पर संथानम समिति की सिफारिश के आधार पर की गई थी। केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 द्वारा इसे सांविधिक दर्जा दिया गया था, स्टेचुरी स्टेटस इनको सांविधिक दर्जा इसके माध्यम से दिया गया था। इस बात को याद रखना है। क्लियर? मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है, बहुत ध्यान समझिएगा। मतलब आप जान, आप जान लो पीसीएस और यूपीएससी जैसे एग्जाम में यही स्टेटमेंट आ जाता है, यही स्टेटमेंट। और स्टेटमेंट में जानते हो क्या आएगा? स्टेटमेंट में लिखा होगा कि केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी जो सीवीसी है, सीवीसी बेसिकली गृह मंत्रालय के अंडर में काम करता है, ये किसी अन्य मंत्रालय के अंडर में काम करता है। लेकिन याद रखना है सीवीसी किसी मंत्रालय के अंडर में काम नहीं करता है, सीवीसी एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, इसीलिए एक, इसका कोई नोडल मिनिस्ट्री नहीं है, इसीलिए इसका कोई नोडल मिनिस्ट्री नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। स्वतंत्र निकाय के रूप में काम करता है जो केवल और केवल रिस्पॉन्सिबल टू the parliament है, जो केवल और केवल संसद के प्रति उत्तरदायी है। और ये जो अपनी वार्षिक रिपोर्ट है, समझिएगा ध्यान से, जो अपनी ये जो वार्षिक रिपोर्ट है, ये वार्षिक रिपोर्ट किसको सौंपते हैं? राष्ट्रपति को सौंपते हैं। अपनी ये वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपते हैं। और दोस्तों राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को संसद के पटल पर रखता है, संसद के पटल पर राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को रखता है, इस बात को भी याद रखिएगा। तो सीवीसी किसी मंत्रालय के अधीन नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। स्वतंत्र निकाय है, इंडिपेंडेंट बॉडी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, और एग्जाम में पूछा गया है, ऐसे ही लाइन लिखी रहती है। एमपीपीएससी वाले ध्यान से सुन लो, आप लोगों के तो सिलेबस में प्रीलिम्स में यूनिट नंबर टेन में आयोग ही आयोग है, आयोग ही आयोग है, है ना, कुछ कुल सोलह सत्रह आयोग है, उसमें से एक आयोग ये भी है। ठीक है, तो जीवन को अपने आसान और सुगम बनाने के लिए आपको ऐसे आयोगों का अध्ययन करना पड़ेगा। ठीक है जी, चलो अब आगे बढ़ते हैं।
हाँ, रिस्पॉन्सिबल टू द पार्लियामेंट, संसद के प्रति उत्तरदायी है, संसद के प्रति अकाउंटेबल है, संसद के प्रति आंसरेबल है, संसद के प्रति उत्तरदायी है। ठीक, चलो। केंद्र सरकार, लोकपाल और सचेतक यानी विसल, निम्न संस्थाएं सीवीसी के पास अपनी शिकायत दर्ज कर सकती हैं। केंद्र सरकार, लोकपाल और सचेतक। क्लियर? इस क्वेश्चन का जवाब दो जरा। सिविल सेवा के क्षेत्र में, समाज सेवा के क्षेत्र में काम करने का व्यापक अनुभव होना चाहिए। यूजुअली आईएएस या आईपीएस ही आपको बनते दिखेंगे ये। <laughs> जितने लोग बी ऑप्शन पर टिक लगा रहे हैं ना, उन लोगों ने लग रहा है थोड़ा सा रात में नींद या तो पूरी नहीं ली है, है ना, या तो कुछ थोड़ा थोड़ी मात्रा में लेकर सोए थे, ये तो मुझे ऐसा लग रहा है। क्योंकि जो लोग बी ऑप्शन पर टिक लगा रहे हैं वो ये नहीं देख रहे हैं कि आपसे पूछा गया है उपयुक्त में से असत्य कथन कौन सा है, असत्य कथन कौन सा है। केंद्रीय सतर्कता आयोग एक संवैधानिक संवैधानिक निकाय है। असत्य कथन यही है और यही सही है, यही सही है, ठीक है। इसकी स्थापना संथानम समिति की सिफारिश पर हुई थी, ये तो ट्रू है ना, तो ये तो होगा ही नहीं, तो केवल दो कैसे हो जाएगा, ए ऑप्शन होगा। मतलब नब्बे परसेंट जनता जो है, नब्बे परसेंट जनता थोड़ा सा पानी मिलाना भूल गई, मुझे ऐसा लग रहा है। नब्बे परसेंट जनता ने पानी कम मिलाया है। अगर आप पानी पर्याप्त मात्रा में मिलाएंगे तो फिर निश्चित रूप से ऐसी गलतियां नहीं करेंगे। तो इसीलिए जीवन में पानी का सेवन बहुत जरूरी है। बहुत ध्यान से समझो इस बात को। आप लोग क्या कर रहे हो भाई, मैं रोज समझाता हूं आप लोगों को कि क्वेश्चन तो एटलीस्ट ध्यान से पढ़ो, क्वेश्चन तो एटलीस्ट ध्यान से पढ़ो। क्या लिखा हुआ है, असत्य पूछ रहा है। देखो क्वेश्चन कितना ईजी है, क्वेश्चन कितना ईजी है, क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन कर क्या रहे हो तुम लोग, ये देखो आसान प्रश्न है और कर आप लोग ये रहे हो। मतलब आप लोग जो है उस पर जब सब देखो लगातार मैं देख रहा था अभी कमेंट बॉक्स में B B B B option पर टिक लगा है सबने, चाहे वो हनी हो चाहे वो शुगर हो कोई हो, सबने बी ऑप्शन पर टिक लगाया है। पता नहीं क्या कर रहे हैं ये लोग। तो थोड़ा सा भाई, हाँ, तो डिहाइड्रेशन ना हो इसकी वजह से जो है सभी एस्पिरेंट को पानी की पर्याप्त मात्रा का सेवन करना चाहिए। हमेशा यही गलती तो करते हो तो फिर इसका मतलब बेवकूफ हो आप। हमेशा ये गलती नहीं करनी, एक ये वाली गलती करो। देखो हर गलती सिर्फ एक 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 बार करो, गलतियां रिपीट मत करो जीवन में। गलतियां होना स्वाभाविक है, गलतियां होना नेचुरल है। हम कोई इंसान तो है नहीं, भगवान, हम तो कोई, सॉरी, हम कोई भगवान तो है नहीं, इंसान ही है, तो गलतियां होना स्वाभाविक है, ठीक है। तो गलतियां होना स्वाभाविक है, तो उसकी चिंता मत करो।
क्लियर? लेकिन गलतियां रिपीट नहीं होनी चाहिए। If you are repeating the same mistake again and again, again and again, you are repeating the same mistake, then it is not at all right. फिर ये बिल्कुल गलत है। गलती करो, एक बार करो, लेकिन दोबारा उस गलती को सुधार लो, ठीक है ना। तो ऐसे इसीलिए मैंने ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी फ्रेम कर देता हूं असत्य। तो क्वेश्चन नहीं पूरा पढ़ा तो भाई किस बात की जल्दी में हो सर्वेश विश्वकर्मा, क्वेश्चन पूरा पढ़ना है, पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ना है। शशांक त्रिपाठी अब एकदम गायब हो गए हैं गलत जवाब देके, शेखर त्रिपाठी नॉट शशांक त्रिपाठी, ठीक है। चलिए यहीं पर गलतियां हमेशा नहीं करनी है। डन एवरीवन। चलो तीस बटे तीन सौ क्या है ये? केंद्रीय सतर्कता आयोग के कार्य क्षेत्र को स्पष्ट करते हुए इसकी कार्य प्रणालियों को स्पष्ट करें। केंद्रीय सतर्कता आयोग के कार्य क्षेत्र को स्पष्ट करते हुए इसकी कार्य प्रणाली को स्पष्ट करें। जिन जिन लोगों को मैं नाम ले रहा हूं वो लोग इस क्वेश्चन का, वैसे तो इस क्वेश्चन का आंसर सब लोगों को करना है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में करना ही करना है, ठीक है। ब्लेंडर मिस्टेक है, हाँ जी ब्लेंडर मिस्टेक है ये, तो इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करना है आपको, है ना, कमेंट बॉक्स में, ठीक। देख लो आप लोग एक बार, 200 शब्दों में इसका आंसर लिखना है। Explain the scope of work of Central Vigilance Commission and explain its the working procedure. केंद्रीय सतर्कता आयोग के कार्य क्षेत्र को स्पष्ट करते हुए, स्पष्ट करते हुए इसकी कार्य प्रणालियों को स्पष्ट करें, ठीक है जी। कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर लिखिएगा, आप लोग मेंस के आंसर नहीं लिख रहे हैं आजकल, मैं देख रहा हूं। चलो अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों अगली खबर है ऑपरेशन शेष। अक्सर जो ऑपरेशन वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। 3 स्टार लगा लीजिए ऑपरेशन शेष, ठीक है। तो operation Shesh, DRI ropes in the seventeenth, seventeenth nations to check the red sanders smuggling. Red sanders क्या है आप सब जानते हैं, red sanders smuggling. DRI reports in seventeenth nation to check the red sanders smuggling. और दोस्तों उस बात को ध्यान में रखते हुए हमने चलाया है operation Shesh. The wood is specially the, the, the wood is especially in demand in the China and Japan where is where it is considered as the auspicious and luxury. ठीक है, तो ये ऑस्पिशियस और लग्जरी वुड है, इसलिए इस बात को आपको याद रखिएगा, ठीक है। तो DRI ropes in 17 to check the red sanders smuggling, red sanders की स्मगलिंग हो रही है, ठीक। अब मुद्दा क्या है यहां पर, मुद्दा क्या है कि आप ये समझिए, केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा ऑपरेशन शेष का चौथा चरण लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो पहली बात तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनेगा कि ऑपरेशन शेष का संबंध निम्नलिखित में से कौन से मंत्रालय से है? तो आप बताओगे सर जो ऑपरेशन शेष है उसका संबंध है वित्त मंत्रालय से। पहला स्टेटमेंट तो यही हो गया।
जो एजेंसी है वो बेसिकली क्या कर रहे हैं, एशिया पैसिफिक रीजन में मध्य पूर्व क्षेत्र में भारतीय सीमा शुल्क, इसका उद्देश्य रेड सैंडर सहित इमारती लकड़ी के अवैध व्यापार पर अंकुश लगाना है। तो आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में, यही पूछ लिया जाएगा कि जो रेड सैंडर्स हैं उस रेड सैंडर का पर्पस क्या है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, जो पुष्पा मूवी देखी होगी आपने, पुष्पा मूवी देखी होगी और उस पुष्पा मूवी में इसी की स्मगलिंग हो रही थी रेड सैंडर्स की, ठीक है, याद रखिएगा। तो पहला तो क्वेश्चन यही पूछ लिया जाएगा कि ऑपरेशन शेष का संबंध किससे है, वित्त मंत्रालय से। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों से कि जो ऑपरेशन शेष है वो बेसिकली किससे जुड़ा हुआ है, तो याद रखिएगा ऑपरेशन शेष का संबंध है रेड सैंडर्स सहित इमारती लकड़ी के अवैध व्यापार पर अंकुश लगाना, ठीक है। तो यह प्रजाति जो है इस प्रजाति का है, लेकिन प्रजाति आपसे नहीं पूछी जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा यह प्रजाति आंध्र प्रदेश के विशिष्ट वन क्षेत्रों के लिए एक स्थानिक प्रजाति है। हाँ, अब यह जरूर पूछा जाएगा भारत की स्थानिक प्रजाति है, ठीक है, भारत की ये स्थानिक प्रजाति है और भारत में दोस्तों याद रखना है आप लोगों को, आंध्र प्रदेश के विशिष्ट वन क्षेत्रों में पाई जाने वाली ये प्रजाति है। रेड सैंडर जो अपने समृद्ध रंग और चिकित्सकीय गुणों के लिए बहुत उपयोगी है, ठीक है। आईयूसीएन की लुप्त प्राय सूची में शामिल है, आईयूसीएन की लुप्त प्राय सूची में शामिल है। आपको पता है International Union for Conservation of Nature 1948 में, 1948 में इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन की स्थापना हुई और आईयूसीएन की जो संकटग्रस्त जो प्रजातियों की सूची है उस संकटग्रस्त प्रजातियों की सूची में ये लुप्त प्राय सूची में शामिल है। और अगर हम साइट्स की सूची की बात करें तो साइट्स में ये अपशिष्ट परिशिष्ट नंबर दो में आ जाता है। और अगर हम डब्ल्यूपीए की बात करें, wild life protection act that means 1972 की अगर बात करें तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की शेड्यूल टू में आता है। याद रखिएगा, ज्यादातर जैसे आपने देखा होगा schedule one, schedule two, schedule three, but याद रखिएगा लाल चंदन की जो लकड़ी है आईयूसीएन की रेड लिस्ट के लुप्त प्राय सूची में शामिल है। इस बात को याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, तो जीवन आपका सुगम और आसान रहेगा, ठीक है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 अनुसूची नंबर दो, ठीक। अगर इस प्रश्न का आप जवाब दे देते हैं तो बहुत मेहरबानी हो जाएगी आप लोगों की। ऑपरेशन शेष किससे संबंधित है?
एकदम सही जवाब दे रहे हैं, सी सही आंसर है, है ना। और ऐसे ही प्रश्न बनता है देखो एग्जाम में कि ऑपरेशन शेष बेसिकली किससे संबंधित है? वन क्षेत्र की अवैध कटाई से संबंधित है, यह भूखनन के प्रति रोक से संबंधित है, इमारती लकड़ियों के अवैध व्यापार से। यस, तो जो के अवैध व्यापार से संबंधित है, ठीक है, clear. Sir your name is visible but not you, मतलब your name is visible but not you, पता नहीं क्या है, ठीक, याद रखिएगा। चलो तो नेक्स्ट अगली जो खबर है वो है थैलियम, थैलियम विषाक्तता, ठीक है। तो बेसिकली थैलियम विषाक्तता की बात हो रही है एज अ मर्डर वेपन। तो थैलियम को एज अ मर्डर वेपन के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। द हिंदू में प्रकाशित खबर है ये, ठीक है। बेसिकली क्या है कि, अ, Mahagaon village in the two women allegedly killed the five family members by the lacing their food with the poison, ठीक है। Maitri Poresha reports on the on the stirring of the murders in the Maharashtra which have left the police shocked and the villages. यानी यहाँ पर अभी क्या हुआ है समझिएगा बहुत ध्यान से। महाराष्ट्र के महागांव ग्राम में एक परिवार के कई सदस्य थैलियम विषाक्तता के कारण का शिकार हो गए हैं। द हिंदू में प्रकाशित एक खबर थी, इसलिए मैंने इसको शामिल करना जरूरी समझा, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा, क्लियर। थैलियम विषाक्तता के शिकार हो गए हैं। रसायन धीमी गति से कार्य करता है और इसका पता लगाना बहुत मुश्किल होता है। थैलियम की खोज कब हुई थी? 1861 में हुई थी। अब आप ध्यान रखिएगा, द हिंदू में प्रकाशित एक खबर है, इसलिए मैंने इसको शामिल किया है कि महाराष्ट्र में अभी कुछ लोगों की डेथ हुई और उसके पीछे जो कारण पता चला वो पता चला कि जो थैलियम नाम का जो पॉइजन है उस पॉइजन की वजह से मृत्यु हुई। अभी जो थैलियम की जो खोज है कब हुई दोस्तों, याद रखिएगा 1861 में हुई। और ये जो है एक प्रकार का, जो जिसकी जो खोज करी सर विलियम क्रुक्स ने इसकी खोज करी। यह नरम, भारी और अप्रत्यास्थ धातु है, कई अयस्कों में पाया जाता है, है ना, कई और में पाया जाता है। इसमें से एक है पाइराइट, जिसका उपयोग सल्फ्यूरिक एसिड के उत्पादन के लिए किया जाता है। इसमें पाइराइट भी शामिल होता है और जिसका उपयोग हम सल्फ्यूरिक एसिड के उत्पादन में करते हैं। थैलियम की विषाक्त प्रकृति के कारण इसका उपयोग प्रतिबंधित है। याद रखिएगा, थैलियम की जहरीली प्रवृत्ति के कारण, थैलियम की जहरीली प्रकृति के कारण याद रखिएगा। पहले साइनाइड होता था, अब नए नए ऑप्शंस आ रहे हैं। यस, तो बेसिकली क्या है, ये बहुत धीरे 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 जिसका अगर कोई सेवन कर लेता है धीरे धीरे उसकी डेथ हो जाती है, ठीक। और बॉडी में पता भी नहीं चलता है कि इसकी डेथ किस वजह से हुई है, ठीक। महाराष्ट्र में जो भी डेथ हुई है उसमें यही पाया गया है। तो थैलियम सल्फेट विकसित देशों में घरेलू उपयोग के लिए प्रतिबंधित है, याद रखिएगा। तो, तो कुल मिलाकर जो थैलियम का जो उपयोग है ना वो पूर्ण रूप से प्रतिबंधित है। अब आप याद रखिएगा कि थैलियम की खोज किसने करी थी, तो सर विलियम क्रुक्स ने 1861 में, 1861 में विलियम क्रुक्स ने थैलियम की खोज करी थी, इस बात को भी याद रखना है, ठीक है। एक परिवार के कई सदस्यों की मृत्यु हो गई महाराष्ट्र में, इसीलिए ये खबर चर्चा में बनी हुई है, ठीक है। इसका उपयोग फाइटो इलेक्ट्रिक सेल के या इसका सॉरी इसका उपयोग जो है फोटो इलेक्ट्रिक सेल के निर्माण किया जाता है। फोटो इलेक्ट्रिक सेल, स्टार लगाओ, इंपॉर्टेंट है। इसका उपयोग फोटो इलेक्ट्रिक सेल के निर्माण में किया जाता है, ठीक। इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में, जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज हैं उन इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्रीज में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। मिनिमम टेम्परेचर वाले थर्मामीटर और कृत्रिम आभूषणों के निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है, ठीक। थैलियम हमारा जो नर्वस सिस्टम है, पूरा जो तंत्रिका तंत्र है उसको नुकसान पहुंचाता है। तो ये बेसिक बातें हैं जो आपको पता होना चाहिए। अब ये पता नहीं है मेडिकल शॉप से लिया गया होगा, हो सकता है लिया गया होगा, ठीक है, क्लियर। आपका एक तो कमेंट इतना बड़ा कमेंट होता है कि जब तक मैं आपके कमेंट को पढ़ता हूं वो कमेंट आपका ऊपर खिसक चुका होता है, ठीक। बढ़े आगे। तो 1861 विलियम क्रक्स ने इसकी स्थापना की, ने इसकी खोज करी थी। चलिए, थैलियम विषाक्तता के संदर्भ में आपको सही जवाब देना है। थैलियम विषाक्तता से तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, क्वेश्चन आप लोग पढ़िए और जवाब दीजिए। हो गया, पढ़ लिया क्वेश्चन? क्या फोटो इलेक्ट्रिक सेल में, क्या फोटो इलेक्ट्रिक सेल में थैलियम का यूज होता है? क्या नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है? क्या थर्मामीटर में इसका यूज होता है? हाँ जी सर, बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है और बिल्कुल होता है, होता है, होता है और बिल्कुल होता है। तो याद रखिएगा, उपर्युक्त सभी कथन आपके यहां पर सत्य प्रतीत नजर, सत्य प्रतीत हो रहे हैं, सभी सत्य हैं। तो डी जो है आपका सही विकल्प हो जाएगा यहां पे। क्लियर, डी सही विकल्प होगा, ठीक। चलो अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं और इस पर तो लगा लो तुम 5 स्टार। अब बिना किसी संकोच के, बिना किसी संकोच के, बिना किसी हेजिटेशन के इस पर तुम फाइव स्टार लगा लो। ठीक, क्यों फाइव स्टार लगा लो? क्योंकि ये खबर हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्या है लिखा हुआ है? Champions of the earth award. भाई साहब, champions of the earth award एक बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है और यहां से क्वेश्चन भी पूछा गया है पीसीएस में और अदर एग्जाम्स में, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। यकीन मानो मेरी इस बात का, नहीं यकीन हो तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो आप। तो अभी champions of the earth award की बात हो रही है, तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, पहले तो देता कौन है इसको? यूएनईपी नाम का एक संगठन है, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए नवीन साधनों के लिए व्यक्तियों और संगठनों को मान्यता देते हुए 2023 का champions of the earth award की घोषणा करी है। 2023, अच्छा तो कौन देता है champions of the earth? Champions of the earth award देने वाली संस्था का नाम है यूएनईपी। ठीक है sir, UPSC UPPCS foundation batch में कैसे क्लासेस चलेंगी? आपका कमेंट वापस निकल गया, वापस एक बार भेज दीजिए, अभी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, do not worry about that Bittu. ठीक है, तो यूएनईपी के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है, champions of the earth, UN UNEP. UNEP जैसा कि आप सब जानते हैं यूएन की एजेंसी है। और दोस्तों जो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, इसका जो मुख्यालय है वो कहां पर है? वो है नैरोबी में। ठीक है, तो अब आपके दिमाग में आएगा नैरोबी कहां है, तो आपको बता दूं केन्या में है। केन्या कहां है? तो केन्या अफ्रीका महाद्वीप में है। ठीक, चैंपियंस ऑफ द अर्थ पुरस्कार उन व्यक्तियों, समूहों और संगठनों को प्रदान किया जाता है जिनके कार्यों का पर्यावरण रूपांतरकारी प्रभाव दिखाई देता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2005 में इसकी शुरुआत हुई थी, याद रखिएगा। मतलब उन लोगों को यह अवार्ड दिया जाता है, बहुत ध्यान समझिएगा, उन लोगों को यह अवार्ड दिया जाता है जिनके कार्यों की वजह से पर्यावरण पर एक बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ा है, है ना। पर्यावरण का जो लगातार ह्रास होता जा रहा है, जो डिग्रेडेशन होता जा रहा है एनवायरमेंट का, उस एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को कर्ब करने के लिए जो लोग काम कर रहे हैं, जो एफर्ट डाल रहे हैं, उनको यह अवार्ड दिया जाता है, राइट। याद रखिएगा 2005 में, बहुत महत्वपूर्ण बात है कि 2005 में इसकी, क्योंकि कई बार ये पूछ लिया जाता है कि इस पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, देता कौन है? यूएनईपी देता है। किसको देता है ये भी बता दिया, कौन देता है, किसको देता है, और उसके अलावा दूसरा उसका एस्टैब्लिश, पहली बार कब दिया, पहली बार कब दिया, कौन देता है और किसको देता है, ये तीन बातें याद रखनी है। तो कौन देता है? यूएनईपी देता है। पहली बार कब दिया? तो पहली बार दिया उसने 2005 में। Sir UPSC UPPCS foundation batch में कैसे क्लासेस चलेंगे सर, जबकि दोनों में डिफरेंस है? तो दोनों का बेटा अलग अलग वीडियो है, दोनों का अलग अलग बैचेस हैं। वो जो यूपीएससी, जो यूपीपीसीएस फाउंडेशन बैच है ना, समझो ध्यान से, जो आपका यूपीएससी फाउंडेशन बैच है दैट इज फॉर प्रीलिम्स, है ना, और जो बेटा यूपीपीसीएस फाउंडेशन बैच है वो यूपीपीसीएस फाउंडेशन प्रीलिम्स कम मेंस है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए चलाया जा रहा है कि भाई जो एक्सक्लूसिवली जो दोनों एग्जाम्स को साथ में लेकर चलना चाह रहे हैं, जो दोनों एग्जाम्स को बेटा साथ में लेकर चलना चाह रहे हैं, उनके लिए वो बात है। तो यूपीपीसीएस फाउंडेशन बैच उनके लिए जो 2025 में तैयारी करेंगे, ठीक है।
क्लियर? जो 2025 में जो तैयारी करेंगे, मैं चेक कर लूंगा एक बार अतुल तिवारी, ठीक है, तो वो UPPCS फाउंडेशन बैच उनके लिए होगा। और जिनको अभी यूपीएससी प्रीलिम्स देना है तो दोनों सेपरेट बैच है, एक बैच नहीं है, सेपरेट बैचेस, याद रखिएगा, ठीक है। बढ़े आगे अब। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च पर्यावरण पर्यावरणीय सम्मान है। तो पर्यावरण के क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो पर्यावरण के क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान यही है। 2023 के पुरस्कार 2023 के पुरस्कार प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के प्रयासों के लिए दिए देने जाने की घोषणा की गई है। चार श्रेणियों में पुरस्कार के विजेता को, अब अब पुरस्कार के विजेता कौन है बता देता हूं मैं। हाँ जी बिल्कुल 100% पढ़ाएंगे geography, yes Thakur Aditya Pratap Singh Chauhan, geography and UP special, ठीक है। 14 नवंबर को अकेला किसी का नहीं आना है, हाथ में साथ में और लोगों को लेकर आना है। मेरी बसंती भी आएगी और तेरा कालिया भी आएगा, सब आएंगे। हाँ बसंती के पीछे ही पड़ गया वो, उसकी करा रहे भाई थोड़ा वो पुरानी सदी के लोग होंगे, कुछ नया नाम आम लेके आओ, कहाँ चक्कर में पड़े हो, नया नाम लेके आओ। रामानुज नाम जैसा तुम्हारा रामानुज है उसी हिसाब से तुम्हारा पुराना सिस्टम चल रहा है, माहौल चल रहा है। बसंती नया जमाना आ गया है, इक्कीसवीं सदी चल रही है, कुछ नए नाम एक आध लेके आओ तब जाकर बात बनेगी, ठीक है। वो तो बन जाएगी कलेक्टर, तुम अपना ध्यान रखना, ठीक है। क्लियर? फोन की किस्तें चल रही हैं तो आप देख लो कि क्या कौन सी किश्त जीवन में इंपॉर्टेंट है। ये बाबू भी आउटडेटेड है, कुछ नया लाओ, समझे? बाबू बसंती ये सब सब आउटडेटेड है, ठीक है। चलो याद रखिएगा, पॉलिसी लीडरशिप का अवार्ड जो है क्वेजॉन सिटी, आप थोड़ा सा इधर फोकस कर लो। Policy leadership award Quezon City है फिलीपींस में। फिलीपींस की जो मेयर हैं जोसेफिना बेलामोंटे को सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने के लिए पुरस्कार दिया गया है। याद रखिएगा क्वेजॉन सिटी फिलीपींस की जो मेयर हैं जोसेफिना बेलामोंटे, जोसेफिना बेलामोंटे को सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो फिलीपींस की मेयर जोसेफा जोसे, जोसेफिना बेलामोंटे को सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने के लिए अवार्ड दिया गया है। भाई हमारे इंदौर नगर निगम, हमारे इंदौर नगर निगम के मेयर साहब को भी अवार्ड दे दिया जाना चाहिए, क्योंकि सिंगल यूज प्लास्टिक पर जो बैन लगाने का जो उन्होंने इनिशिएटिव जो छेड़ा है इंदौर में, ठीक है, इस दृष्टिकोण से अगर इस आधार पर इनको मिला है तो जोसेफिना बेलमोंटे को तो फिर इंदौर के जो मेयर हैं उनको भी मिलना चाहिए, क्योंकि सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करने में उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, ठीक है। तो दूसरा आप देखोगे तो इंस्पायरेशन एंड एक्शन एक्शंस की अगर बात करें तो Ellen MacArthur Foundation, Ellen MacArthur Foundation जो बेसिकली जीवन चक्र दृष्टिकोण प्लास्टिक सहित मुख्य धारा में लाने के लिए पुरस्कार हेतु इसको चुना गया है, ठीक है।
क्लियर। और एंटरप्रेन्योरियल विजन, एंटरप्रेन्योरियल विजन में ब्लू सर्कल चाइना को याद रखिएगा, ब्लू सर्कल चाइना पहल को प्लास्टिक प्रदूषण के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स का उपयोग करने के लिए नवाचार के लिए चुना गया। मतलब कैसे प्लास्टिक के यूज को हम कम करें, कैसे प्लास्टिक के पोल्यूशन, प्लास्टिक पोल्यूशन को कैसे कम करें, बहुत ध्यान सुनिएगा। प्लास्टिक पोल्यूशन नहीं, सिंगल यूज प्लास्टिक बैन है अभी, ठीक है ना। कैसे प्लास्टिक के पोल्यूशन को कम करें, इसके लिए इन्होंने समझिए इंटरनेट ऑफ थिंग्स और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। मतलब नवाचार जीवन में बहुत जरूरी है और ये नवाचार इनके माध्यम से किया गया। बहुत ध्यान समझिएगा, ये नवाचार इनके माध्यम से किया गया है, ठीक है। Ellen MacArthur Foundation, Ellen MacArthur Foundation कहाँ का है? यूके का है, ठीक है। क्वेजॉन सिटी है फिलीपींस में, और उस क्वेजॉन सिटी की जो मेयर है, नाम याद रखिएगा, उस क्वेजॉन सिटी के जो मेयर है जोसेफिना, जोसेफिना बेलमोंटे, जोसेफिना बेलमोंटे को सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने के लिए, जोसेफिना बेलमोंटे को सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने के लिए ये घोषणा की गई है। दूसरा, इंस्पायरेशनल एक्शन के लिए एलन मैकार्थर फाउंडेशन को यह अवार्ड दिया गया है। दूसरा, entrepreneurial vision blue circle China की एक पहल है जिसने प्लास्टिक पोल्यूशन को रोकने के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, बहुत ध्यान समझिएगा, जिसने प्लास्टिक पोल्यूशन को रोकने के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स की अवधारणा का उपयोग किया है, याद रखिएगा, ठीक। और जोस मैनुअल मोलर जो चिली के हैं, सामाजिक उद्यम है, ठीक है, एलग्रामो में संस्था के संस्थापक है, एलग्रामो नाम की संस्था है, उसके संस्थापक है जो प्लास्टिक प्रदूषण को कम करने के लिए समर्पित है, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस श्रेणी में दक्षिण अफ्रीका की वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद को भी पुरस्कार के लिए चुना गया है, साइंस एंड इनोवेशन। तो अलग-अलग कैटेगरीज हैं, अलग-अलग कैटेगरीज में ये अवार्ड दिया गया है, याद रखना है, भूलना <coughs> नहीं है आपको, ठीक है। तो जोस मैनुअल मोलर का नाम याद रखिएगा जो चिली से हैं, ठीक है। पॉलिसी लीडरशिप क्वेजॉन सिटी याद रखिएगा, मैंने आपको बता दिया है, ठीक। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अब डिटेल में इस पर किसके बारे में कभी चर्चा करेंगे अगर इससे रिलेटेड कोई न्यूज आई, ठीक है। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, इस क्वेश्चन का जवाब दो फटाफट से, be quick. Champion of the earth पुरस्कार की घोषणा किस संस्थान द्वारा की गई? हाँ जी मौर्य जी, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी, क्यों चिंता कर रहे हैं। टेलीग्राम चैनल का, टेलीग्राम चैनल का लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक अभी कमेंट बॉक्स में पेस्ट कर रहे हैं, और देखो अभी एक दस सेकंड के अंदर टेलीग्राम चैनल का लिंक अभी आ जाएगा कमेंट बॉक्स में। देखो टेक्नोलॉजी, देखो देखो मैं यहां पर खड़ा हुआ, मैं टाइप भी नहीं कर रहा हूं, लेकिन अभी देखो आपको लिंक यहां पर दिखा, दिखाई देगा आपको।
ठीक, और वो जो टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा उस टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहाँ पर सर्च करिएगा, मेरे द्वारा जो पढ़ाया गया मैटर है उसका हर दिन का पीडीएफ वहाँ पर अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, UPPCS Utkarsh याद रखना, भूलना नहीं इस बात को। ठीक, क्लियर। तो champions of the earth award की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? यूएनईपी के द्वारा। यूनिसेफ, सॉरी, यूएनएफ ट्रिपल सी पर टिक कभी मत लगाइएगा, ना ही यूएनडीपी पर, ना ही डब्ल्यूटीओ पर। डब्ल्यूटीओ तो खैर लगाओगे भी नहीं आप, इन दोनों में ही कंफ्यूजन अगर होगा तो होगा, यूएनईपी और यूएनएफ ट्रिपल सी, तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और यूएनएफ ट्रिपल सी के द्वारा काम किया जाए। ये देखिए Telegram channel to get the PDF, class notification, quiz etcetera, ये सब यहाँ पर आपको मिल जाता है। ठीक है, टेलीग्राम चैनल का नाम है UPPCS Utkarsh, इस UPPCS उत्कर्ष में आपको मिल जाएगा। सर मेंस के आंसर कहाँ लिखकर सेंड कर सकते हैं? मेंस के आंसर लिखकर सेंड करने के लिए अतुल शर्मा एक टेलीग्राम चैनल बनाएंगे अभी, है ना, जो Utkarsh mains answer writing Telegram channel होगा, उस टेलीग्राम चैनल पर आप अपने आंसर लिखकर भेज सकते हैं। ठीक, इस पर चर्चा चल रही है, बहुत जल्दी ये इनिशिएटिव लेने वाले हैं जहां पर अपने आंसर लिखकर आप भेज सकते हैं UPPCS उत्कर्ष में। ठीक है जी, डन। चलो ना, लास्ट है प्लेस इन द न्यूज में सोलोमन आइलैंड की बात कर रहे हैं। प्लेस इन द न्यूज में किसकी बात कर रहे हैं हम? Solomon island. पहले देख लो सोलोमन आइलैंड बेटा है कहां पर। देखो आप में से कितने लोग ऐसे हैं इस क्लास में जो जानते हैं कि ओशिनिया नाम का एक महाद्वीप है? ओशिनिया नाम का एक महाद्वीप है, जानते हैं कि नहीं जानते हैं? ठीक, अब ओशिनिया नाम का जो महाद्वीप है, अभी तो देखो अतुल शर्मा, अभी जो मैं क्वेश्चन लिखने के लिए दिया, दिया है मैंने, उसके तो कमेंट बॉक्स में आंसर पेस्ट पोस्ट कर दीजिएगा। ठीक है, अभी फिलहाल जो है नेहा मौर्य, अतुल शर्मा, जो क्वेश्चन लिखने के लिए दिया है मैंने, उसको कमेंट बॉक्स में आप लिखकर लिख लीजिएगा, कहीं पर कमेंट बॉक्स में उसको पेस्ट करके मुझे सेंड कर दीजिएगा इसी यूट्यूब ये इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। फिर जब टेलीग्राम चैनल बन जाएगा उसका मैं लिंक दे दूंगा, वहां पर आप आंसर फिर लिखकर मुझे भेज सकते हैं। चलिए, तो ध्यान रखिएगा सोलोमन आइलैंड की बेसिकली बात हो रही है, तो पहले तो पता होना चाहिए आपको कि सोलोमन आइलैंड है कहां पर, क्योंकि प्लेस इन द न्यूज में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है सोलोमन आइलैंड। और सोलोमन आइलैंड है बेटा, याद रखिएगा, Solomon Island is in the Pacific Ocean, Prashant महासागर में है सोलोमन आइलैंड। दिखाई दे रहा है आपको यहां पर, ये पूरा का पूरा जो मैप दिखाई दे रहा है ये सोलोमन आइलैंड का ही मैप है। ठीक, सोलोमन आइलैंड ओशिनिया महाद्वीप का हिस्सा है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को याद रखिएगा। ठीक है, सोलोमन आइलैंड कहां पर है? तो सोलोमन आइलैंड याद रखिएगा, यहां पर ऊपर देखो लिखा हुआ है पापुआ न्यू गिनी, ठीक है, जो उसी का हिस्सा है, देखो लिखा हुआ है पापुआ न्यू गिनी, और पापुआ न्यू गिनी के बाद यहां पर है आपका सोलोमन आइलैंड। ठीक, ये देखो यहां पर यह है सोलोमन आइलैंड। ठीक, यहीं पर है नौरू है, किरवाती है, तुवालू है, the federal state of Micronesia, वो देखिए यहां पर ये पापुआ न्यू गिनी है, ये पापुआ न्यू गिनी यहां से लेके इधर तक है, उधर फिर तुम्हारा ये न्यू गिनी इंडोनेशिया है। ठीक, ये इंडोनेशिया है। तो आपसे पूछा जाएगा ऑस्ट्रेलिया का वास्तविक नाम नहीं है, वो जो पूरा महाद्वीप है उसको ओशिनिया बोलते हैं। उस ओशिनिया के अंदर ऑस्ट्रेलिया है, उस ओशिनिया के अंदर माइक्रोनेशिया है, उस ओशिनिया के अंदर मेलिनेशिया है, उस ओशिनिया के अंदर पॉलिनेशिया है। Polynesia, Micronesia, Melanesia, Australia, New Zealand, इन सबको तो सब सबको कंबाइंड रूप से हम क्या बोलते हैं? ऑस्ट्रेलिया, तो सॉरी ओशिनिया, ठीक है। तो ओशिनिया के अंतर्गत सुनना, ओशिनिया में क्या क्या आता है सुन लो, अब लिख ही देता हूं आप लोगों ने चूंकि ताकि आपको कोई समस्या ना हो। ओशिनिया के अंतर्गत बेटा क्या क्या आता है, तो ओशिनिया के अंतर्गत एक तो आता है आपका माइक्रोनेशिया, है ना, ग्रुप ऑफ कंट्रीज। माइक्रोनेशिया के अंदर कुछ ग्रुप ऑफ कंट्रीज हैं, ठीक है, माइक्रोनेशिया, फिर उसके बाद है मेलिनेशिया, और फिर उसके बाद है पॉलिनेशिया, ठीक है। तो मेलिनेशिया, पॉलिनेशिया और माइक्रोनेशिया, ठीक। इसके अलावा दोस्तों क्या है इसमें, समझिएगा ध्यान से, ऑस्ट्रेलिया भी है और ऑस्ट्रेलिया के अलावा बेटा न्यूजीलैंड भी है, है ना। ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? सब ओशिनिया के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। जिलैंडिया भी इसी में, हाँ जी जिलैंडिया, ठीक, क्योंकि यहीं पर खोज हुई है ना नए जो महाद्वीप है, जो आठवां जो महाद्वीप है। तो अब आप देखोगे, आपसे क्वेश्चन पूछा है कि सोलोमन आइलैंड कहां पर है, तो सोलोमन आइलैंड जो है होनियारा इसकी कैपिटल है सोलोमन आइलैंड की, है ना, होनियारा इसकी कैपिटल है। सोलोमन आइलैंड कहां है? तो federal state of Micronesia, federal state of Micronesia का हिस्सा है सोलोमन आइलैंड, भूलना नहीं इस बात को याद रखिएगा। फेडरल स्टेट्स ऑफ माइक्रोनेशिया का हिस्सा है सोलोमन आइलैंड, इस बात को याद रखना है, भूलना आपको नहीं है, ठीक है। क्यों चर्चा में है? सोलोमन द्वीप पापुआ न्यू गिनी के द्वीप के पूर्व में मेलिनेशिया, याद रखिएगा मेलिनेशिया में स्थित एक राष्ट्र है, ठीक, जिसमें 990 से अधिक द्वीप शामिल हैं। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के प्रतिनिधिमंडल में सोलोमन द्वीप का अभी रिसेंटली दौरा किया है। इसकी राजधानी होनियारा है, ठीक है। ग्वाडल कैनाल द्वीप यहां पर स्थित है, ग्वाडल कैनाल द्वीप, इसमें ज्वालामुखी द्वीप है, कोरल रीफ्स यहां पर मिलते हैं। तो अभी चाइना की जो प्रतिनिधिमंडल है उसने यहां का दौरा किया है, इस वजह से ये चर्चा में आ गया है। यस और नो, I hope ये बात आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलिए, तो इसी तरीके से आज की अपनी एक क्लास होती है। सोलोमन द्वीप एक संवैधानिक राजतंत्र है, ये सब सारी बातें आपको। प्रशांत महासागरीय द्वीप अगर देशों की बात करें तो फिजी है, किरबाती है, मार्शल है, Micronesia, Nauru, Palau, Papua New Guinea, Samoa, Solomon द्वीप, टोंगा, तुवालू, वनवातु और कुक, कुक जैसे आइलैंड है। कुक आइलैंड जिस पर न्यूजीलैंड का कैप्चर है। टोंगा आइलैंड वो है जहां पर अभी क्या आया था, ज्वालामुखी आया था कुछ समय पहले, टोंगा द्वीप पर ज्वालामुखी वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था। फिजी, इस बार का जो विश्व हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस कहां सेलिब्रेट किया गया है? फिजी में। फिजी की तीन लैंग्वेज है, हिंदी है, इंग्लिश है और फिजियन। तीन लैंग्वेज है फिजी की, याद रखिएगा। एक तो फिजी उनकी लैंग्वेज है, हिंदी है और फिजी है, हिंदी है और इंग्लिश है। विश्व हिंदी दिवस इस बार कहां पर आयोजित किया गया? एस डॉक्टर एस जयशंकर उसमें गए थे, एस डॉक्टर एस जयशंकर ने शिरकत करी थी। तो विश्व हिंदी दिवस का जो सम्मेलन जो हुआ था वो फिजी में हुआ था इस बार। ये भी स्टार लगा लो, याद रखना, भूलना नहीं है, पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। डन। चलिए, तो इसी के साथ यहाँ पर क्लास होती है समाप्त, ठीक है, इसी के साथ क्लास होती है यहाँ पर समाप्त। और दूसरा एक इंपॉर्टेंट एक अनाउंसमेंट आप समझ लीजिए जरा ध्यान से, एक बड़ा इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है भाई साहब। देखिए, इस दिवाली, इस दिवाली, यह दिवाली खुशियों वाली, क्योंकि तैयार हो, तैयारी होगी सिलेक्शन वाली, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, यह दिवाली खुशियों वाली क्योंकि तैयारी होगी सिलेक्शन वाली। अभ्यर्थियों की बेहद मांग पर आ गया है उत्कर्ष ऐप का दोस्तों दिवाली महाधमाका ऑफर। दिवाली महाधमाका ऑफर सुनना बहुत ध्यान से। दिवाली जो महाधमाका ऑफर है, इस दिवाली महाधमाका ऑफर की शुरुआत हो रही है आज से ही शुरुआत हो रही है। आज है 10 तारीख और आज से इसकी शुरुआत हो रही है। 10 तारीख से लेकर, बहुत ध्यान समझिएगा, 10 तारीख से लेकर 15 तारीख तक ये ऑफर चलने वाला है, ठीक है। UPPCS प्री क्लियर होने के बाद मेंस की आंसर राइटिंग फ्री में करवाइएगा सर, बिल्कुल कराएंगे। आप पहले प्री तो क्लियर करो, आप पढ़ाई तो करो, मैं तो सब कुछ कराने के लिए तैयार हूं। तो ध्यान रखिएगा, दिवाली महाधमाका ऑफर 10 से 15 नवंबर 2023, फिर मत कहना कि चूक गए। UPPCS के गुणवत्ता मूलक सबसे किफायती ऑनलाइन कोर्सेज पर आपको देखो क्या क्या, देखो दिवाली महाधमाका ऑफर में उत्कर्ष की तरफ से क्या क्या मिल रहा है आपको। दिवाली महाधमाका ऑफर में उत्कर्ष की तरफ से आपको कोर्सेज पर 90% तक का डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है, 90% तक का डिस्काउंट, सुन लो एक मिनट पहले, 90% तक का डिस्काउंट मिल रहा है, बाद में बाय कर लेना, 90% तक का डिस्काउंट मिल रहा है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट ये बात है कि यहां पर फ्री में आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। फ्री टेस्ट सीरीज के अलावा जो भी आप कोर्स परचेस करोगे उसमें 6 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी, ठीक है। जो भी आप कोर्स परचेस करोगे उसमें 6 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। तो ये धमाका ऑफर है, इस ऑफर का लाभ ले सकते हो। ऑफर शुरू हो चुका है, दिवाली महाधमाका ऑफर 10 से 15 नवंबर 2023, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण ऑफर है, जहां पर आपको कोर्सेज में 90% तक का डिस्काउंट मिलेगा। उस 90% वाले डिस्काउंट के साथ साथ आपको फ्री टेस्ट सीरीज भी मिलेगी और 6 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी तो मिलने ही वाली है। तो इस कोर्स को जो भी अगर आप कोर्स परचेस करते हैं, चाहे वो यूपीएससी का हो या वो UPPCS का हो, जो भी कोर्स आप परचेस करेंगे 90% तक की छूट मिलेगी। और कल कल रात में एक वीडियो पोस्ट किया था मैंने, ठीक है, हाँ, न्यूज़ कम देखो यार, देखो हमें कचरा इकट्ठा नहीं करना है सम्राट सौरभ, कचरा इकट्ठा नहीं करना है, कम हो लेकिन सॉलिड हो, मतलब एकदम अंदर तक प्रवेश करनी चाहिए जो भी न्यूज़ हम पढ़ें, ठीक है ना। मैं न्यूज़ कवर करने को दस दस बारह पंद्रह न्यूज़ भी कवर कर सकता हूँ, लेकिन क्या है उसको मैं सिर्फ पढ़कर आगे बढ़ जाऊंगा, आपको मजा आएगा बताओ? इसलिए जो भी हो ठीक से हो, समझ में आ रही बात क्या? याद रखिएगा। सर कल की यूपीएससी टेस्ट सीरीज वीडियो का फ्रंट फोटो आपने एडिट करा लीजिए, ठीक है ठीक है ओके, फ्रंट फोटो एडिट करा लीजिए, कोई समस्या है उसमें कोई तो बताइए, ठीक है। चलो तो इस क्लास को अब करते हैं यहां पर समाप्त। ये सारे ऑफर के बारे में मैंने आपको बता दिया, ये ऑफर ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाँ, तो शाम को कल जो मैंने क्लास ली थी उसमें देखा होगा मैंने डिटेल में सारा आ, सारे कोर्सेज के बारे में बताया था, ठीक। चलो तो अब इस बात को करते हैं यहाँ पर समाप्त, और कल फिर वापस आप लोगों से मुलाकात होगी। और याद रखिएगा जो मैराथन सेशन है, याद रखिएगा जो मैराथन सेशन है जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया, इसमें मेरे साथ जुड़ना ना भूले। इस मैराथन सेशन में चौदह नवंबर को मैं मैराथन सेशन लेके आ रहा हूं दोस्तों। करंट अफेयर का मैराथन सेशन है, महा मैराथन सेशन है, जहां पर मैं जनवरी से लेके जुलाई तक का, जहां पर मैं जनवरी से लेके जुलाई तक का पूरा करंट अफेयर डिटेल में कवर करूंगा। लगभग छह सात घंटे की क्लास होगी चौदह नवंबर शाम को पांच बजे, ठीक, जहां करंट अफेयर का संपूर्ण निचोड़ निचोड़ आपको मिलेगा। चलिए इसी के साथ इस क्लास को करते हैं समाप्त। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye.